अगर आप इनमें से कोई भी मिस्टेक्स अपने Resume में करते हैं तो डेफिनेटली आपका Resume शॉर्ट लिस्टेड नहीं होने वाला है। और बाई चांस अगर आपका Resume शॉर्ट लिस्टेड हो भी जाता है तो आप इंटरव्यू में कहीं ना कहीं अटक जाएंगे और आपके रिजेक्ट होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो I hope जैसे कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले तीन ऐसी मिस्टेक्स के बारे में जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल भी मेंशन नहीं करनी चाहिए अपने Resume में जब भी आप इंटरव्यू के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो आइए बिना आपका टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। मिस्टेक नंबर वन की बात कर लेते हैं कि आपको कभी भी अपने Resume में डिफरेंट एक्सपीरियंस या डिफरेंट स्किल्स को मेंशन नहीं करना चाहिए। कि जैसे कि आप अगर किसी बीपीओ में अप्लाई कर रहे हैं और आप अगर उसमें एक्सपीरियंस मेंशन कर रहे हैं अपनी फील्ड जॉब का या किसी और सेक्टर की जॉब का एक्सपीरियंस मेंशन कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपके रिजेक्शन के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। या तो आपने Resume किसी को भेजा है तो आपको वहाँ से कॉल ही नहीं आने वाला, आपका Resume शॉर्ट लिस्टेड नहीं होगा। अगर आपने मेल किया है या मैसेज किया है या कुछ भी किया है तो आपका Resume शॉर्ट लिस्टेड नहीं होगा अगर आपने कोई डिफरेंट सेक्टर का एक्सपीरियंस मेंशन कर रखा है अपने Resume में। और दूसरी बात जो हमने करी, अगर आपने कोई डिफरेंट स्किल मेंशन कर रखी है, जैसे कि ये मतलब पर्सनल एक्सपीरियंस है, जैसे कि मैंने एक बीपीओ में इंटरव्यू देने गया था तो वहाँ पे क्या हुआ था कि एक लड़के ने अपने Resume में जब वो बीपीओ का इंटरव्यू देने गया था इंटरनेशनल कंपनी में, अब वहाँ पे उसने मेंशन कर रखी थी अपनी स्किल्स के बारे में, ग्राफिक डिज़ाइनिंग के कोर्स के बारे में बता रखा था कि उसने एक साल का या दो साल का ग्राफिक डिज़ाइनिंग का कोर्स कर रखा था। तो फिर उसका इंटरव्यू बहुत ही ज़्यादा स्मूथ गया था, मतलब उसके सेलेक्ट होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा थे। बट जब भी उसके Resume में ये मेंशन था और फिर उसने मतलब आड़े तिरछे सवाल करने चालू किए इंटरव्यूअर ने कि भाई ये क्यों है और ये स्किल है तो ये कैसे यूज़ कर पाओगे यहाँ पे, आपने अगर ग्राफिक डिज़ाइनिंग कर रखी है तो यहाँ क्यों आ रहे हो, मतलब बहुत से सवाल किए फालतू में। और अगर वो लड़का वो मेंशन नहीं करता वहाँ पे तो उसका सिलेक्शन पक्का था उस टाइम, लेकिन अब वो उनका ढंग से रिप्लाई नहीं दे पाया और उसका वहाँ पे रिजेक्शन हो गया। तो आपको कभी भी अदर सेक्टर का एक्सपीरियंस मेंशन नहीं करनी है, अदर्स स्किल मेंशन नहीं करनी है। देखिए अगर आप बीपीओ में जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, आप अगर IT sector में जा रहे हैं तो आपको IT sector का एक्सपीरियंस है तो वो मेंशन कीजिए, उसके अकॉर्डिंगली आपको हाइक मिल सकती है सैलरी पे या आपको प्रेफरेंस मिल सकती है सेलेक्ट होने की। अगर कोई बंदा जो नॉन IT से है उसका भी इंटरव्यू अच्छा गया है और आप IT से हैं, आपका भी सेम इंटरव्यू गया है तो आपको पहले सेलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। सैलरी पे हाइक मिल सकती है, प्रेफरेंस आपकी हो जाती है, ठीक है। तो दो चीज़ें हो जाती हैं अगर आपने सेम एक्सपीरियंस उसमें मेंशन किया है और अगर आपके पास स्किल्स हैं IT related, ठीक है। अगर आप किसी भी चीज़ में मतलब IT sector में जा रहे हैं और IT sector के रिलेटेड और भी स्किल्स हैं आपके पास तो आप उनको मेंशन कर सकते हैं, उससे कोई भी इशू नहीं होगा। उल्टा ये बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाएंगे कि आपके सिलेक्शन होने के चांसेस और भी इंक्रीज हो जाएंगे। अगर आपने कोई अदर स्किल्स उसमें मेंशन कर दोगे कि कस्टमर हैंडलिंग अच्छे से आती है, मतलब बीपीओ वगैरह का एक्सपीरियंस, मतलब जो स्किल्स होती हैं वो वगैरह मेंशन कर दिया आपने नीचे, तो आपके वहाँ पे रिजेक्शन के चांसेस ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। तो मेक श्योर जिस भी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, अगर उस सेक्टर के रिलेटेड आपके पास एक्सपीरियंस है तभी मेंशन करें। अगर उस सेक्टर के रिलेटेड आपके पास स्किल्स हैं एक्स्ट्रा में तभी मेंशन करें, अदरवाइज़ नहीं करनी है। अब बात कर लेते हैं मिस्टेक नंबर टू के बारे में। कभी भी अपने Resume को आपको लेंदी नहीं बनाना है। जैसे कि आपने ट्वेल्थ पास की है 2019 में, 18, 17, 15 कब करी है, किस स्टेट से करी है, कुछ भी मेंशन नहीं करना है आपको। आपको अपना Resume बिल्कुल शॉर्ट एंड क्लियर रखना है। आपकी एजुकेशन ये ट्वेल्थ पास सीबीएसई से, ईयर मेंशन नहीं भी करेंगे तब भी चलेगा, करना चाहें तो कर सकते हैं, बट ज़्यादा डिटेल में नहीं लिखना होता है, बिल्कुल शॉर्ट बनाना होता है, बिल्कुल क्लीन एंड क्लियर कह सकते हैं आप, ठीक है। आपकी जो एजुकेशन है वो यहाँ से हुई है, मतलब जो आपने डिग्री की दिल्ली यूनिवर्सिटी से इस ईयर में, ठीक है। आपके जो फादर का नाम ये सब वगैरह, मतलब तीन चार चीज़ें कुछ होती है मैक्सिमम, ठीक है। अब Resume में ये भी होता है कि आप हिंदू हैं, ये सब वगैरह है, ये रिलीजन वगैरह, बहुत से आपने नॉर्मल फॉर्मेट वगैरह में देखा होगा Resume के, वो अगर आप नहीं भी मेंशन करेंगे तो चलेगा, क्योंकि जो इंटरव्यूअर है उसको कोई भी इंटरेस्ट नहीं है आपका रिलीजन जानने में, ठीक है। आप हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई क्या हैं, ठीक है, आप वो नहीं भी मेंशन करेंगे तब भी चलेगा। और मैंने बहुत से Resumes में देखा है, जैसे कि बहुत से लोग मेरे को Resume सेंड करते हैं, अगर मैं कोई वैकेंसी डालता हूँ और उसमें कहता हूँ कि जैसे कि आप अपना Resume मेरे को सेंड कर सकते हैं इंस्टा पे, तो मैं वहाँ पे उनका चेक करता हूँ, तो वहाँ पे उन्होंने नीचे मेंशन किया तो तीन चार हॉबी, किसी किसी ने तीन चार हॉबी मेंशन की होती है, reading books, watching movies, listening songs. ये बच्चों वाली चीज़ें आपको बिल्कुल मेंशन नहीं करनी है वहाँ पे। ये तीन तीन चार चार चीज़ें आप क्यों लिख रहे हो, इसमें इंटरेस्ट है ही नहीं उन लोगों का। उन लोगों का जो कि आपके इंटरव्यू ले रहे हैं उनका एक्स, जो एक्सपेक्टेशंस ये है कि जो भी क्वालिफिकेशन है आपकी मैच हो रही है या नहीं हो रही है, जो कि उस जॉब रोल के लिए चाहिए, और जो भी आपके पास स्किल्स है वो उनकी कंपनी में रिक्वायर्ड है या नहीं है, ठीक है। और उनको कुछ भी नहीं जानना होता है। और अगर उसके रिलेटेड आपने कभी इंटर्नशिप की है, कोई प्रोजेक्ट किया है, तो आप उसको भी मेंशन कर सकते हैं, बट उस जॉब के रिलेटेड ही करना है, उस सेक्टर के रिलेटेड ही करना है, ठीक है। तो दो चीज़ें तो हमने मेंशन कर दी है, कोई भी फालतू की बात नहीं लिखनी है, मतलब कोई भी पर्सनल डिटेल्स वगैरह पूरा लेंदी बना दिया उसमें, ठीक है, पूरा शॉर्ट एंड क्लियर लिखना है। और इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में क्या कमेंट में दे दूंगा, वहाँ पे कमेंट पिन कर दूंगा, तो वो एक Resume मेकिंग पे मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप उसको जाके चेक कर सकते हैं और उस सिंपल से Resume फॉर्मेट को डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से भी उसे एडिट करके अपना Resume बना सकते हैं, जो कि बिल्कुल क्लीन एंड क्लियर फॉर्मेट है, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और उस वीडियो में मैंने आपको बताया कि अगर आपके पास ओनली फ़ोन है, लैपटॉप या पीसी नहीं है, तो आप किस तरीके से फ़ोन से भी एडिट करके अपना Resume तैयार कर सकते हैं। उसमें कुछ बेसिक डिटेल्स हैं जो कि आपको एडिट कर देनी है। अगर मेरा नाम है तो अपना नाम लगा देना है, मेरे मोबाइल नंबर की जगह अपना मोबाइल नंबर पुट कर देना है, ईमेल आईडी की जगह अपनी पुट कर देनी है, father name, date of birth वगैरह चेंज करके, जो कि क्वालिफिकेशन वगैरह स्किल्स वगैरह चेक करके, मतलब चेंज करने के बाद फ्रेशर है, एक्सपीरियंस है, उसको चेंज करने के बाद आप डाउनलोड कर सकते हैं उसे, मतलब बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से आप मोबाइल से भी बना सकते हैं। तो कमेंट बॉक्स में उस वीडियो का लिंक पिन कर दिया, वहाँ से जाकर उस वीडियो को इस वीडियो के बाद भी देख सकते हैं आप। तो जैसा कि अभी तक हमने दो चीज़ें डिस्कस कर ली, एक तो आपको कोई भी फालतू का एक्सपीरियंस, फालतू का मतलब मेरा है कि कोई अदर फील्ड का एक्सपीरियंस या अदर स्किल्स मेंशन नहीं करनी है, जिससे कि आपको क्रॉस क्वेश्चन किए जाएंगे और आप फंस सकते हैं उसमें और रिजेक्शन आपका हो जाएगा वहाँ पे, ठीक है। तो बिल्कुल भी फालतू की स्किल्स और फालतू के एक्सपीरियंस मेंशन नहीं करने उसमें, ठीक है। ये हो गया। दूसरा, आपको लेंदी नहीं बनाना है, मतलब कुछ भी डिटेल्स भरे जा रहे हैं उसमें, मेरी हॉबी ये है, मैं हिंदू हूँ, ये सब वगैरह, मतलब पूरा आपने भर दिया है, मतलब बहुत ही शॉर्ट, मतलब आपको जो फॉर्मेट दिया है मैंने, जाके डाउनलोड कर लेना, वहाँ से डाउनलोड करके आप बिल्कुल ईजिली आप समझ जाएंगे किस तरीके से आप क्लीन एंड क्लियर बना सकते हैं, उसमें ज़्यादा डिटेल्स नहीं होती है। अगर प्रोफेशनल लेवल पे बनाना चाहते हैं, अगर आप IT में अप्लाई कर रहे हैं, IT sector के लिए या कोई भी तगड़ी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो उसके लिए प्रोफेशनल तरीके से भी बना सकते हैं, उसके लिए भी अलग से वीडियो बनाने वाला हूँ। बात कर लेते हैं मिस्टेक नंबर थर्ड के बारे में कि आपको कभी भी अपने Resume में थर्ड मिस्टेक नहीं करनी चाहिए। आपको कभी भी अपने Resume में शॉर्ट एक्सपीरियंसेस मेंशन नहीं करने चाहिए, जिससे क्या होता है कि लैक ऑफ स्टेबिलिटी के कारण आपका रिजेक्शन हो जाता है, आपका डायरेक्ट रिजेक्शन हो सकता है, ठीक है। इसमें कोई भी चांसेस नहीं है कि आपका मतलब काम चला लेंगे एचआर सामने के जो भी इंटरव्यू ले रहे हैं आपके कि नहीं चलो बंदा मैनेज कर लेते हैं, कोई नहीं सेलेक्ट हो गया। अगर आपने ये चीज़ मेंशन करी है Resume में तो आपका रिजेक्शन पक्का है। अब बताइए तो वो चीज़ है क्या? अगर आपने बहुत सारे शॉर्ट एक्सपीरियंसेस मेंशन कर रखे हैं अपने Resume में कि मैंने चार महीने वहाँ काम किया था, आठ महीने वहाँ किया, एक साल वहाँ किया, फिर एक साल वहाँ किया, दस महीने वहाँ किया, फिर दो साल यहाँ किया, ये सब अगर आपने मेंशन कर रखा है तो लैक ऑफ स्टेबिलिटी के कारण आपका रिजेक्शन पक्का है हंड्रेड परसेंट। क्योंकि मैंने दो तीन लोगों का देखा है रिजेक्शन इस कारण हुआ है, ठीक है, एक कंपनी में, क्योंकि उन्होंने क्या कर रखा था कि छः महीने का एक्सपीरियंस भी बता रखा था, आठ महीने का बता रखा था, एक साल का पिछली और भी कंपनी का बता रखा था। तो उससे क्या होगा कि एचआर को ये लगा कि लैक ऑफ स्टेबिलिटी के कारण इस बंदे को रिजेक्ट कर देना चाहिए। तो उसे मुंह पर रीज़न भी बताया गया था कि मतलब हम जो समझ पा रहे हैं कि आप में जो अभी कमी है लैक ऑफ स्टेबिलिटी है, कि आप कहीं भी स्टेबल नहीं हो पा रहे हैं जॉब में। अगर हम आपको सेलेक्ट कर भी लेते तो आपकी कोई भी श्योरिटी नहीं है कि आप हमारे यहाँ भी बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए काम करने वाले हैं। आपने पिछली कंपनी में चार महीने, कहीं छः महीने, कहीं आठ महीने, कहीं दस साल, माफ़ी चाहूँगा, दस महीने, कहीं एक साल काम किया है। तो आपको ये ज़रूर फोकस रखना है कि आप जब भी मेंशन करें तो अपनी पिछली कंपनी जो थी उसका एक्सपीरियंस मेंशन कर सकते हो, और अगर उससे ज़्यादा से ज़्यादा चाहो तो एक और कंपनी का कर दो, बट ज़्यादा मेंशन नहीं करने चाहिए, एक या दो लास्ट, ठीक है।
उससे ज़्यादा मेंशन नहीं करना चाहिए आपको। तो मैंने इस वीडियो में तीन मिस्टेक्स के बारे में बताया जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। तीनों मिस्टेक्स के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। आई होप सारी की सारी डिटेल क्लियर हो चुकी होंगी इन मिस्टेक्स के बारे में। और अगर अभी भी कोई डाउट रहता है तो feel free to comment in the comment box. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने उस दोस्तों के भी साथ इस वीडियो को शेयर करें जो कि अभी किसी इंटरव्यू के लिए अप्लाई कर रहे हैं या किसी इंटरव्यू के लिए तैयारी कर रहे हैं, ताकि वो भी इन तीनों मिस्टेक्स को अवॉइड करें अपना Resume बनाते टाइम, ताकि उनके सिलेक्शन के चांसेस इंक्रीज हो जाएं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।